पापा कुछ देखे लाई किया अलगा और हाँ बैग्राउंड में कोई डांस कर रहा है हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं आसा करते हूं आप लोग सभी काफी अच्छी होंगे तो आज मैं आप लोग को घुमा रहा हूं रांची के सारे पंडाल दर्शन करने से पहले आप लोग काम कर लीजिए अगर आप लोगों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए देर ना करते हूं आप लोगों को मैं घुमाता हूं रांची के सारे पंडाल यहां पर सिप पारवकति जी का जो मूर्थी बनाया गया है उनका जो टेक्श्यार काफी सही दिख रहा है और हर जगा देखो, आप लोग तृषूल ही तृषूल, मतलब तृषूल से पूरा सजा दिया गया है इस बंढान को, और काफी सही, तृषूल और बादल कॉंबिनेशन काफी सही लग रहा है यहाँ पर, जैसे कि Аप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर यह जो बांसों से बना दोस्तों यह था इस्टेशन रूड का पंडाल काफी सही लग रहा यहां का और आप लोग अने सारा दिखा दिया यहां का नजारा बागी का नजारा दिखाते हैं और बागी का पंडाल भी दिखाते हैं कि हम लोगे कोकर बाजार बर यहां का पंडाल जहीं काफी सही है और जिसे कि यहां पर ग्रास का टेक्चर दिया गया है और वाइट वाइट पूरा बनाया गया है पहाड और स्पास ही वे एक छोटा सा तालाब भी बनाया गया है काफी सुन्दर नजारा यहां अंदर से पूरा गुफा नुमा यहां आकार दिया गया है और आप लोग देख सकते हो बोले बाबा और पारोती जी को यहां पर साथ यहां पर एक शिविलिंग बनाया गया है दोस्तों अभी पहे हूं दीपाटोली बाध गाड़ी के पंडाल में और यहां सका भी आप लोग अभी तक मैंने जितना भी मूर्तियों दुखो देखा है उनमें सबसे जादा आकरशक मुझे यह दिख रही है देख सकते हैं आप लोग और इसमें साफ तोर पर उपयोग किया गया है धान के जो अवशेश होते हैं वो यूज किया गये हैं और काफी सुन्दर कुछ कहानि होती हैं उनके बहुत सारे प्रारूप बनाए गये हैं जैसे कि यह देख सकते हूं सेशनाग वाला जो कृष्ण देव की लीला थी पर काफी सुन्दर जो यहां पर राधा कृष्ण की जो आकरिती है देख सकते हैं वाव एक बड़ा सा जूमर और उपर का नजारा भी काफ किनारे किनारे पर आपको देवी की प्रतिमाए देखने को मिल जाएगी पाफी सारे देवियां है यहां पर और बीच में आप लोगो नंदी जी का और साथ में बहुले बाबा बैठवे दिख जाएंगे अभी हम लोग है बरियातु हाउसिंग कॉलोनी वेनेक्स कलफ में और यहां का जो पंडाल है वो काफी अलग देखने में है अभी तक हम लोग ने जितना भी इस पंडाल देखा उनका जो था टेक्शर वो कलरफूल था लेकिन यहां पर आप देख सकते हो पूरा वाइट औ और ब्लू का जो टेक्शर है काफी मनरम द्रिश यह बना रहा है इस पंडाल को और यह जो है फॉर्म का बनावा है और जो कि कितना सुन्दर लग रहा है आप लोग देख सकते हो इसे साथ ही सूरीदेव की प्रतिमा उपर और घोडे जो के उड़ते हुए हैं और काफी सार का यूज करके यहां पर इतना सुन्दर बनाया गया है इसे मतलब मैं तो कहूंगा कि अगर आप लोग यहां पर नहीं आते हो तो आप लोग का पंडाल गुमना व्यर्थ हो जाएगा तो दोस्तों हमारी मुलाकात हो चुकि यहां के सचीव जी से तो चली जानते हैं इस पं नंवरो को संदक्चीत करना है और सारा भी जो भी थीम है हमारा उसमें कोई भी जो लेंसील परदाट नहीं और बैन प्रोडेक्ट कोई भी नहीं है और यह पर एवलएं के उपर पूरा थेम्भ है दोस्तों मेरे पीछे जो है बेडिकल चौक बरियातु के यह पंडाल है तो काफी यहां पर सुनहेरा पंडाल देखने को है चली मैं आप लोगों के इसके अंदर ले जाता हूँ और पूरा सुनहेरा तो दोस्तों अभी हम लोग हैं मौराबादी के पंडाल में और देख सकते हैं यहां का सिंपली बनाया गया है यहां पर वैसा कोई खास तोभवे जैसा नहीं है फोर्म का बनाया गया है तरका नजारा कैसा है इस टाइप से आप लोगों को देखने को मिल जाएगा और परदे के परदे के हर तरफ परदे के रूपों में और पिछे एक सिनेरी का पोस्टर दोस्तों अभी हम लोग है मुरवादी के गितांजली करप में और यहां का पंडाल जो है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा है यहां का कि यहां पर काफी सारे जो पपेट है पपेट के रूप में बनाया गया है और यह जो द्रिश है यह थोड़ा देखने में अनोखा लग रहा है जैसे कि यहां पर जो है यूज किया गया है नेट तो पतले पतले नेट यूज किये गए है और बीच में जो है यहां पर है हमा तक देखने को मुझे मिल रहा है यहां पर इस टाइब से है यहां पर और हमारे देश के वीर जो काफी धक जाते हैं और अराम कर रहे हैं साथ ही साथ दोस्तों फिलाल हम लोग है एटी आई चौंक के पास और यहां पर जो एक पंडाल जो खुबसूरत से बनावा है इसको थी रोड के चारो और दोस्तों इस पंडाल को थार्मकॉल और प्लोट्स की मदद से बनाया गया है जैसे देख सकते हो कलाकरिती काफी सुन्दर लग रहा है और फोम का भी उसकिया गया है काफी ज्यादा साइड में आपके फ्लार्स लगे हुए हैं और देवी की प्रतीमा उपर देख सकते हो दो नाओ जो है नाओ की आकरिती लगाई गई है इट मींस कि इसे एक बोट का रूप देने का खुशिस किया गया है तो यहां का जो थीम है आई थिंक पपेट वाला थीम दिया गया है और लाइटिंग काफी सारा यहां पर छोटे-छोटे फाउंटेंस यहां पर दिये गये हैं जिसमें कुछ वर्किंग भी नहीं है अलग चीज़ करने हैं कोशिस किया गया सराहना करता हूं उसकी प्लस वह कऑ है तो यह बनाया गया है पूरा लखडियों के द्वारा और लखडियों की कटाई कर करके जैसे गोल गोल देख सकते हो ऱहां पर और उसे चिपकाया गया है और मतब लकडी का कुछ ज़्यादा ही यूज किया गया है यहाँ पर लिख सकते हो दोनों साइड लकडिया ही लकडिया और अंदर भी लकडियां परसनली मुझे लगता है कि पंडाल को अगर लकडियों से इतने जादा लकडिया यूज करके बनाया जाता है तो इसे पेड़ों के बरबादी भी हो सकती है आप लोग कमेंट करो कि क्या मैं सही हूँ या गरत हूँ प्लस यहां अगर डिजाइन्स देखा जाए तो काफी सही उपर जूमर लगे हुए है और अंदर देवी मा की मूर्ती के लकडि के ही आकरितिया बनाए गए है जिसमें सहनाई बजाता हुआ कोई भोंपु बजाता हुआ नंदी जी का तो इस तरह का है यहां का पंडाल और ज देख सकते हो कि मैं पहली बार देख रहा हूँ कि लकड़ी का ही जुमर बनाया गया है तो काफी सही दोस्तों यह है फिसका मुड पंडाल और देख सकते हैं यहां पर यह भी आपका फॉम का और रूही का वाव यानि पोटन का बनावा है यह है अंदर का नजारा और का द्रिश्ची जो देखने को मिल रहा है काफी सहीं तो देवी को दर्शन आप लोग कर लीजे साथ ही यहां पर कॉटन के बने उड़ता हुआ घोड़ा फिलाल हम लोग है बंडरा में ओटीशी ग्राउंड के पास और यहां पर दिया गया है सेशनाग का काफी मोनरम द्रिश है यहां का और मैं आप लोग को सिनेमाटिक शॉट्स पर दिखाता हूं कि कैसा यहां का बनाया गया है अभी तक में मैंने जितना ही पंडाल देखे उन में सबसे आलग यहां का थीम है पर हमें रंजीत जी मिल चुके हैं तो यह अपना जो भी एक्सकिरियंस से सियर करेंग तो कैसा लगा आपको हमको यहां बहुत अच्छा लगा 15-16 पंडाल देखें लेकिन यहां हमको अच्छा लगा और टीसी ग्रोन पंडरा में जो पंडाल बने हुए है बहुत अच्छी लगे आपको आपने सारा पंडाल घुम लिया और पैदरी ने मुनने बच्चे भी है अच्छी इन से जानते हैं तो अब से पहले बता अपना नाम बाबू अरामिका कुमारी अच्छी और कैसा लगा अच्छा लगा इतना कुछी हमत सबसे बेश्ट कहां का लगा तुमको यही का लगा मैं तो बहुत पाजारी थी आंसे और क्या-क्या स्पेसल चीज खाए सबसे अच्छा लगा और हाँ बैग्रांड में कोई डांस कर रहा है तो उन्हें डिश्टाब ना करते हुए चलिए आप लोग को अंदर का नजारा दिखाते हैं तो दोस्तों जितना ये बाहर से खुबसूरत है अब चलिए देखते हैं कितना खुबसूरत है अंदर से तो यहां का आप लोग देख सकते हो इनका जो इंट्रेंस है वो एक सांप का खुला हुआ मू है जिसका एक धांत जो तूड़ चुका है दरसक लोगे कारण ही तो च यहां पर बर्गत के जो जड़ होते हैं वो लटकाएगे हैं साथ में उनमें नाग लटके हुए हैं और काफी अलग थीम यहां पर जितना खुबसूरत ये बाहर से उतना अंदर से भी है पुरा जारखन में जो फेमस है बकरी बजार में आप वहां पर आ चुका हूँ और यहां का मैं आप लोगा भी पंडाव दिखाने वाला हूँ झेलल आप लोग यहां का पंडाल का बحد है .... यहां का पंडाल है उसे देखने से आप लोगों को लगेगा कि यह आपका राजभावन है राजभावन कह दो या फिर ताज होटल कह लो उसी थीम पर बनाया गया होगा मेबी पर यहां पर जैसे कि आपका लिखावाई यहां पर बनाया गया है यहां पर देख सकते हैं लकड़ी के ऊपर कारीगरी की गई है साथ ही देख सकते हो साइड साइड में काफी सारे प्रतिमाई और पोस्टर लगाए गए हैं उपर के तरफ भी बीच में जूमर और साइड साइड हर तरफ क्रिश्ली जी की लीला को दर्शाते हुए काफी सारे फोटो और यहां आप लोगों को सबसे पहले दर्शन कराते हैं देवी जी की अब चलिए बकरी बज जूला और काफी सारे बच्चों के खेलने के लिए प्लस बड़ों के लिए भी काफी सारे चीज़े होती हैं बगरी बजार में इस बार एक नया तरह का जूला भी है क्योंकि मेरी तो नया है इसमें आपको नाओं का लुक उठाने को मिलने वाला है देख सकते हैं आप होता है बलगि काफी सारे खाने पीने का समान भी होते हैं हम लोग ने सारा राची का जो पंडाल है अल्मोस सारा घूमी लिया प्लस वखली वजहार रहा था ये आखरी पंडाल था जो मैंने घूमा प्लस यहां पर एक बाबू मुझे मिल गई है तो यहां पर बताए गी कि पापा कुछ ने किलाई किया तो बताओ नाम तुमकों नहीं पता लग रहा है पापा कुछ ने किलाई ने को दोस्तों ठीक है फिर आशा करते हूं आप लोग को आज का वीडियो काफी अच्छा लगा होगा और मैंने कोशिज कि रांची का सारा जितना भी हुसा के पंडाल आ और मैं डे ब्लोग भी करूँगा तो उसको देखने के लिए आप लोग बने रही चैनल पर और डू लाइक और सब्सक्राइब टूमा चैनल अगर आप लोग अभी तक नहीं किया है तो तो फिर मिलते हैं आपको अपने आने वाले आगले वीडियो में तक तक के लिए जय हिं भर, आपको अपना करना है दिया है।